कल आप एक्सपायरी पर निफ्टी बैंक निफ्टी को किस तरीके से ट्रेड करोगे, चलिए हम डिटेल में जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा तभी आपको डिटेल में समझ में आएगा, ठीक है। आज का अगर मार्केट आप देखोगे तो कंप्लीटली साइडवेज मार्केट था। अगर बैंक निफ्टी को देखोगे काफ़ी टाइम से सिर्फ 100 पॉइंट के दिन भर लगभग मान के चलो कि 100 पॉइंट की रेंज के बीच में मार्केट ट्रेड करता रहा और जिसमें काफ़ी अच्छा प्रीमियम बिके हुआ। तो ऑप्शन सेलर का दिन था आज के दिन में, ऑप्शन सेलर ने काफ़ी अच्छा पैसा कमाया, लेकिन ऑप्शन बायर का आज का दिन आज, आज का दिन नहीं था। जिन लोगों ने ऑप्शन बाइंग करी होगी और वही स्टॉप लॉस बार बार ज़्यादातर 90% स्टॉप लॉस गए होंगे, ठीक है। मेरे भी कुछ स्टॉप लॉस गए, लेकिन वो पता था हमको कि आज का साइडवेज मार्केट है तो ज़्यादा कुछ करने का था नहीं, ठीक है। चलिए कल आप किस तरीके से ट्रेड करोगे डिटेल में बात करने वाले हैं। एंड यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पर बैंक निफ्टी को अगर आप देखोगे तो एक अच्छे लेवल के आसपास मार्केट देख सकते हो, हाई लेवल सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, that is important, ठीक है। बायर्स के लिए क्या है कि मार्केट को बस यहाँ पर सस्टेन करना जरूरी है। अगर वो सस्टेन हो जाएगा तो डेफिनेटली वो स्लो एंड स्टेडी ऊपर की तरफ जाएगा, लेकिन जब सस्टेन नहीं होता है मार्केट तो इतनी बड़ी बड़ी रेड कैंडल्स बनाकर वो तुरंत ही नीचे गिरने लगता है, ठीक है। तो बायर्स का काम यही होता है कि मार्केट को किसी न किसी तरीके को हाई लेवल को एक बार सस्टेन करे। और जो कि मैंने आपको कल भी बताया था कि 40,000 का लेवल मार्केट हिट करेगा तो सेलर्स यहाँ पर कोशिश करेंगे नीचे लाने की, ठीक है। और मॉर्निंग की अगर पहली कैंडल देखी होगी आपने तो पहले ही कैंडल के बाद मार्केट नीचे आने लगा, लेकिन कहीं ना कहीं बायर्स यहाँ पर सस्टेन करने की कोशिश कर रहे थे और काफी, काफी अच्छा इन्होंने होल्ड किया है, ठीक है, बायर्स ने। चलिए अभी हम 15 मिनट पर देख लेते हैं इंट्राडे में आपका क्या कल के लिए प्लान हो सकता है और कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। आपका सिंपल प्लान होना चाहिए क्योंकि आज का मार्केट देख सकते हो कंप्लीटली साइडवेज मार्केट था और कल हमारे पास एक्सपायरी है तो काफी अच्छे रेंज हमारे पास ऑलरेडी मिल चुकी है। यहाँ पर आज का पूरा दिन मार्केट साइडवेज था, तो कल हमारा सिंपली प्लान रहेगा इसी रेंज के बीच में, जिस लगभग चालीस हज़ार से लगाकर उनचालीस हज़ार आठ सौ चालीस के बीच में, ठीक है। तो लगभग ये डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज है, आप मान के चलो इस रेंज के बीच में मार्केट ओपन होने के बाद यदि अपसाइड डे का हाई ब्रेकआउट कर रहा है तो सिंपली हम यहाँ पर बाय करेंगे। टारगेट रहेगा चालीस हज़ार दो सौ, चालीस हज़ार तीन सौ, ये आपके मेजर हर एक सौ पॉइंट टारगेट होने वाला है। मेजर टारगेट क्या है चालीस हज़ार दो सौ का लेवल। फिर इसके बाद यहाँ से मार्केट डिसाइड करेगा उसको ऊपर जाना या फिर से नीचे आना है, ठीक है। सेल के लिए सिंपल बात करो, अगर इस रेंज के बीच में ओपन होने के बाद इस स्विंग को निकालता है यानी कि उनचालीस हज़ार आठ सौ अड़तीस का लेवल, ठीक है, उनचालीस हज़ार आठ सौ अड़तीस के नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो इसके नीचे हम सिंपली सेल करेंगे, क्योंकि अगर मार्केट को गिरना है तो पहली कैंडल रेट बनाकर वो तुरंत ही गिरने लगेगा, टाइम वेस्ट नहीं करेगा, ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। और उसके अलावा टारगेट क्या क्या हो सकते हैं, आपका जो टारगेट रहेगा लगभग उनचालीस हज़ार आठ सौ अड़तीस का लेवल यदि ब्रेक करता है इसके नीचे तो हर एक सौ पॉइंट आपका पहला टारगेट होने वाला है। पहला टारगेट रहेगा उनचालीस हज़ार सात सौ के आसपास, एंड ये लेवल यदि निकाल देगा तो फिर उनचालीस हज़ार छह सौ के आसपास का सेकंड टारगेट आपका हो सकता है, ठीक है। बाकी अपसाइड टारगेट तो ऑलरेडी मैं आपको बता, बता चुका हूँ, ठीक है। एंड ऊपर में जो मेजर टारगेट आपका रहने वाला है तीन सौ का, दो सौ का लेवल वो होल्ड करेगा, then उसके बाद ऊपर की तरफ ये कंटिन्यू करेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब बात कर लेंगे निफ्टी के बारे में। एक बार डेली टाइम फ्रेम की कैंडल को हम देख लेते हैं निफ्टी के अंदर। एंड यहाँ पर भी देखोगे तो आज कहीं ना कहीं कंफ्यूजन कैंडल बनती हुई नजर आई है, क्योंकि अभी हमने जस्ट रेजिस्टेंस को हिट किया है, ठीक है। और यहाँ पर आप सिंपली देखोगे तो ये जो एरिया है अब रेजिस्टेंस की तरफ काम कर रहा है। आपको पता है कि पहले यहाँ पर ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हुआ करता था, देन ये ब्रेकडाउन हुआ, बहुत ही बड़ी बेरिश कैंडल के साथ यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ। उसके बाद देखो पहली बार इसको यहाँ पर टेस्ट करने की कोशिश कर रहा है मार्केट। तो यहाँ पर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि 17,200 का लेवल स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो ये अगर लेवल निकालता है 17,200 का कल अगर एक्सपायरी इसके ऊपर क्लोज होती है तो डेफिनेटली फिर अपसाइड मोमेंटम हमको देखने को मिलेगा, लेकिन ऊपर जाएगा मार्केट स्लो एंड स्टडी जाएगा, ठीक है। चलिए 15 मिनट टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देख लेते हैं कि कल आपका किस तरीके से प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए। कल अगर डे का लो ब्रेक होता है, यानी कि आज का जो दिन डे का लो है, अगर ये कल मार्केट ब्रेक कर देता है ओपनिंग में ही, तो मार्केट में काफ़ी अच्छी गिरावट आ सकती है, ठीक है। तो आपको रेडी रहना है, सेल या बाय दोनों ही तरफ ट्रेड मिलेगा, काफ़ी अच्छा ट्रेड मिल सकता है। मॉर्निंग का ट्रेड काफ़ी अच्छा शानदार रह सकता है अगर मार्केट इस रेंज के बीच में ओपन होता है। देन अगर डे का लो यहाँ से निकाल रहा है, सिंपली 17,100 के नीचे अगर ट्रेड करना, 107 या 100 के नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट कर रहा है, इसके नीचे सिंपली हम सेल करेंगे। टारगेट रहेगा 17,050 के आसपास, सत्रह हज़ार पैंसठ के आसपास का पहला टारगेट। एंड ये लेवल यदि क्रॉस करता है देन सेकंड टारगेट 17,000 के आसपास का आप इस स्विंग तक का लेके चल सकते हो, ठीक है। एंड अपसाइड बात करूँ, अगर साइडवेज ओपन होने के बाद इसी रेंज के ओपन होने के बाद 17,165 का लेवल, ठीक है, 165 के लेवल के ब्रेकआउट के बाद हम बाय कर सकते हैं। टारगेट आपका जनरली मैं कल भी बता रखा था कि 17,200 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो ये कहीं ना कहीं लेवल, जैसे आज भी मैंने कल का एनालिसिस आप लोगों ने देखा होगा, मार्केट देख सकते हो गैप अप हुआ। मैंने क्या बताया, अगर गैप अप होगा 17,200 का लेवल होल्ड नहीं करेगा तो यहाँ से मार्केट तुरंत ही गिरेगा, ठीक है। और जैसे ही देख सकते हो मार्केट ने 200 के टच करते ही मार्केट ने शूटिंग स्टार बनाया, उसके बाद देख सकते हो मार्केट वन वे मोमेंटम में फॉल किया मॉर्निंग के अंदर। फिर फिर मार्केट देखो साइडवेज हो गया और एंड ऑफ द डे यहीं पर मार्केट इसी रेंज में क्लोज किया। तो सिंपल आपका प्लान है कि अगर 200 के आसपास होगा तो कहीं ना कहीं ये होल्ड करने के बाद ये ब्रेकआउट ले रहा है, तभी वो मोमेंटम में ऊपर कंटिन्यू करेगा, अदरवाइज फिर से नीचे आएगा, फिर उसके बाद ये जा सकता है, ठीक है। तो साइडवेज यदि ओपन हो रहा है तो सिंपली यहाँ पर ब्रेकआउट पर हम बाय करेंगे, ब्रेकडाउन पर सेल करेंगे। सिंपल है, टारगेट 200 का मेजर है, मेजर उसके बाद डिसाइड करेगा मार्केट को उसको ऊपर जाना है नीचे जाना है, ठीक है। चलिए स्टॉक को देख लेते हैं, कौन से स्टॉक है जिनको कल आप इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हो। कल मैंने एक स्टॉक दिया था आपको पेटीएम, आपको याद हो तो आज काफी जबरदस्त मोमेंटम आपको पेटीएम के अंदर देखने को मिला, टॉप गेनर में वो स्टॉक आपको देखने को मिला है। हालांकि मैं आपको ये कल ही दे चुका, कल ही दे चुका था, तो जिन दोस्तों ने ट्रेड किया होगा उन्होंने डेफिनेटली काफ़ी ज़बरदस्त पैसा कमाया होगा इस ट्रेड के अंदर, ठीक है। Just give me one second, थोड़ा नेटवर्क इशू इसकी वजह से शायद चल नहीं रहा है। चलिए स्टॉक को रहने देते हैं, थोड़ा सा नेटवर्क इशू आ गया है। तो आई होप कि आप लोगों ने स्टॉक आप देख सकते हो, कल दो तीन स्टॉक मैं आपको बता देता हूँ, इन स्टॉक के अंदर आप काम कर सकते हो। अशोक लेलैंड है और एक ओरो फार्मा है, इन दो स्टॉक के अंदर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी नेटवर्क इशू इसकी वजह से चल नहीं रहा है, ठीक है। चलो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताना, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.